सेच श्रीकाल आप सभी का वेलकम है मेरे चैनल में आज मैं आपके लिए ना एक बहुत अच्छी सी रेसिपी लाई हूँ मैं सुबह से सोच रही थी कि कुछ बढ़िया बनाते हैं जो हेल्दी हो टेस्टी हो और कुछ हटके हो तो भया फिर मेरे माइन में ये रेसिपी आई मैंने बोला आपके साथ चलिए शेयर करते हैं तो इसे बनाने के लिए ना मैंने या पर एक थाल में या फिर किसी भी मिक्सिंग बाउल में आप एक कप गिहूं का आटा ले लिजेगा उसमें हम डालेंगे एक टी स्पून शुगर चीनी ली है पिसी हुई नहीं है डारेक्ली यूज किया है एक टी स्पून नमक लिया है और एक टी स्पून बेकिंग सोडा यानि कि खाने वाला जो सोडा हम इस्तमाल करते हैं पकोड़े में वो वाला इस्तमाल करना है चार बड़े चमच मैंने इसमें दही डाली है जो दही है वो फ्रेश होने चाहिए इस बात का ध्यान देंगे सबसे पहले इन सारी चीजों को हम क्या करते हैं गिहूं के आटे में बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसमें तोड़ा थोड़ा करके ग्रैजुली पानी डालेंगे और एक सैमी सॉफ्ट सा आटा लगा कर टयार कर लेंगे जो आटा हमें यहाँ पर लगाना है वो बहुत ज़्यादा सौफ्ट भी नहीं होना चाहिए और बहुत जादा सकत भी नहीं होना चाहिए तो इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारा जो आटा है वो लगकर तयार हो चुका है लास्ट में आपको एक स्टेप इसमें जरूर करना है क्योंकि आज की रेसिपी ने हमें एक लचक चाहिए तो इसके लिए क्या करेंगे और आटा हमारा पुरा बुद के तयार हो जाएगा ना फिर इसमें डालेंगे 1 टीज़्वून और अफिर से एकसे दूमने तक गूंतिएगा दोस्तो लास्ट में ओयल डालने से क्या होता है जो आटा है उसमें लज्जक आ जाती है जब हम इसका नास्ता बनाएंगे न तो उसमें क्रैक्स नहीं आएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो डेफिनेटली ओयल डाल कर आप इसे गूंतिए फिर हम इसे कवर करके 10 नट के लिए रेस्ट करने दिंगे अब हम बनाते हैं इसके लिए स्टफिंग तो एक मिक्सिंग बावल में मैंने एक प्याज ले लिया था महीन टुकडों में काटकर वो डाल दिया आधा कप मैंने कॉन ले लिया है स्वीट कॉन अगर आफ फ्रेश कॉन ले रहे हैं तो इसे ब साथ ही पैरी-पैरी मसाला मेरे रेड चिली फ्लेक्स खतम हो गया था तो मैंने पैरी-पैरी मसाला यूज कर लिया उसके साथ ही आम इसमें डालेंगे एक से देड़ बड़ा चमच सीजवान चटनी या फिर आप यहां पर पिज़ा पास्ता सॉस का भी यूज कर सकते हैं अ दोस्तों यह हमारी पिज़ा वाली स्टफिंग बनकर तयार को चुकी है जब तक हम स्टफिंग बना रहे थे ना तो जो आटा है उसने भी आराम कर लिया है अब यहां पर एक बार फिरसे से हाथों से सैट कर लेते हैं और नीबू के आकार की इसकी लोई तोड़ लेंगे न जितना पॉसिबल होगा हम अच्छे तरीके से इसे बेल लेंगे हद से जादा पतला ऐसे नहीं करना है जैसे हम रोटी को रखते है ना बिलकुल वैसा ही रखिए थोड़ा सा उससे ठिक रहने देंगे हम यहां पर हद से जादा पतला करेंगे तो फिर यहां पर यह तूर सक लगता है उसके साथ ही दोस्तों इसे बेलते वगक मैं थोड़ा सा इसके ओपर हरा ढणा अब हरा दन्या लगा डिया है अब हरा दन लगाना आपकी मरदी है चाहें तो लगाएं चाहें तो से 1 किंवे कर सकते है इसरे जो नास्ता है देखने में काफी अप्रएक्टिव बहुत जादा ओवर फिल नहीं करना इस बात कर ध्यान देना दो तीन बड़े चमश डालेंगे और बिल्कुल सेंटर में ही डालेंगी फिर जैसे हम पराठो को कैसे रैप करते हैं बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर आपको इसको रैप करना है और जो एक्स्ट्रा पार्ट होगा ह जितना भी एक्स्ट्रा जो है न गिहूं का आटा होगा हम उसको बाहर निकालने की कोशिश करेंगे अगर आपको लगता है कि पूरा बंद गया है तो ठीक है कोई बात नहीं अगर नहीं तो आप इसे बाहर निकाल दीजी बस इस तरीके से जो है न हमारे जो यह बॉल्स है उतना ही पत्ला बेरना है और बाद में जब हम रैप करेंगे तो जितना एक्स्ट्रा मसाला पॉसिबल होगा वो हम ज़रूर बाहर निकालेंगे अब यहां पर यह देखे कितने सुन्दर जरीके से यह रैप हो चुका है अब हम चलते हैं इसे बनाने के लिए तो इसे बनान की ब्रशिंग कर लिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगाना थोड़ा सा पानी लगाना है ताकि जैसी हम गरम तवे पर इसे डालें यह चिपक जाए बस यह सबसे ज़्यादा जरूरी है अब सभी बाल्स को हम इसी तरीके से करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी पर कोशिश यही करने आपको थोड़ा थोड़ा स्पेस पर रखना है बहुत जादा नहीं थोड़ी थोड़ी स्पेस पर रखेंगे उससे क्या होगा जब हम इसे सेखेंगे ना तो चारो साइज तिक दम परफेक्ली सेखेगा अब बस यहाँ पर मैंने एक मिनट के लिए प उपर से ज्राय बभी नहीं देगा और ओपर से रॉपर से बिल्कुल भी नहीं लगेगा अब ये देखिए हम इस नास्ते को गर्मा गर्म बाहर निकाल लेते हैं आप इस नास्ते को जब भी enjoy करेंगे न तो आपका दिल खुश हो जाएगा आपको बिल्कुल तिज़ा वाली feeling आएगी साथ ही आपने देखा ऐसे बनाना भी कितना आसान है आपको कोई भी problem नहीं आएगी बस सेखते वक्त आपको अच्छे तरीके से rotate करते हुए चारो side से सेखना है ताकि कहीं से भी ये बिल्कुल कच्चा ना लगे अब मैं आपको यहाँ पर निकाल कर दिखा रही है नास्ते को कि कितने perfect इस पे spots आये हैं टो नीचे वाला हिस्सा है वह वह भी पूरा बुट अच्छे तरीके से कुला है इस अबी नास्ते को हम बहार निकाल लेते हैं और यह एक In2 मिन देखनी में साथी देखने में जितना संदर लगता है न सब्त In2 मिडन लगई हो तो वह भी कूक हो मैं आपको सर्फ करके दिखाती हूँ लास्ट में आपको इसके लुकिंग भी दिखाती हूँ कि इतना सुन्दर लग रहा है यह आप इसे ही इंजॉय करेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा शाम की चाय के साथ भी आप इसे खा सकते हैं आपको यह बहुत पसंद आएग अततकिली, बाए!